नमस्कार, आज हम लोग कक्षा दसवीं के पाठ से मछली कहानी का अध्ययन करेंगे। ये विनोद कुमार शुक्ल की रचना है। यह नारी के व्यवस्था की एक जो प्रतीक है, मछली के रूप में यहाँ दिखाया गया है। तो ये वीडियो होगा न्यू Education Point के तरफ से और हम इसे संक्षिप्त रूप में अध्ययन करेंगे। पिताजी ने तीन मछलियाँ खरीदी थी, जिसमें से एक मछली झोले में ही मर गई थी और दो मछलियाँ जिंदा थी। कहानीकार मन ही मन सोच रहे थे कि पिताजी से एक मछली मांगकर कुएँ में डालकर बड़ा करेंगे। संतू, ये जो कहानी है संतू के इर्द गिर्द घूमती है। संतू मुख्य किरदार में है। तो संतू की दीदी ने कहा था कि मरी हुई मछली की आँखों में झांकने से परछाई नहीं दिखती है। माँ मसाला पीस रही थी। संतू को लगा कि मछली अभी मर जाएगी। यह सोचकर दोनों उदास हो गए। अचानक संतू के मन में तूफान उठा और वह एक मछली लेकर भागा। झग्गू भी मछलियाँ काटना छोड़कर संतू के पीछे भागा। झग्गू को डर था कि संतू मछली को कुएँ में डाल देगा और पिताजी से उसे डांट पड़ेगी। पिताजी दीदी को किसी बात पर मारते थे। दीदी अपने कमरे में सिसक सिसक रही थी और पिताजी गुस्से में थे। पूरा घर मछली के गंध से भरा हुआ था। संतू की दीदी बहुत ही सुंदर और सुशील लग रही थी। संतू को दीदी ने अपने हाथों से अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए थे। परिवार में दीदी के अरमानों का गला घोंटा जाता है, पर पर वह उसका विरोध नहीं करती है। उसे पीटा जाता है क्योंकि वह किसी दूसरे से प्रेम करती है। वह रोती है, सिसकती है, लेकिन वह कुछ बोल नहीं सकती है। यह एक मध्यम वर्ग के परिवार की घटना है। रोना ही उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा सच है। मछली भारतीय नारी की प्रतीक है। मछली बेजुबान होती है। मछली कभी बोलती नहीं है या कोई जानवर कभी बोलता नहीं है, या हम उसे जो बोलता है उस वाणी को समझ नहीं पाते हैं।
कोई उसे मनोरंजन के लिए, कोई मछली पालता है अपने मनोरंजन के लिए, शौक के लिए, तो कोई खाने के लिए, लेकिन वह कभी विरोध नहीं करती है। उसी तरह से नारी भी अपने कष्ट को किसी के सामने, जो कि संतु के रूप में यहाँ दिखाई गई है, वह विरोध नहीं करती है। वह निर्बल, मूक और परतंत्र है, दूसरे पर आश्रित है। यह विनोद कुमार शुक्ल की रचना है और इसमें नारी की जो स्थिति और उसकी व्यवस्था है उसको बड़ा ही मर्मिक ढंग से प्रस्तुत किया गया है। ये वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से देख रहे थे। जय हिंद, जय भारत।